दोस्तों, tiktok के बैन होने के बाद बहुत सारी इंडियन जैसी tiktok apps मार्केट में लॉन्च हुई, लेकिन क्या ये सारी indian apps tiktok की तरह हैं? क्या ये tiktok का alternative बन सकती हैं? क्या इन indian apps में ऐसे फीचर्स हैं, ऐसे फिल्टर्स हैं वीडियोस बनाने के लिए जो tiktok जैसे हैं? क्या इनका इंटरफेस tiktok जैसा है? अगर आप एक क्रिएटर हो जो इन ऐप्स पे काम करने की सोच रहे हो तो ये वीडियो आपको बहुत काम आएगी, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको सारे indian apps बताऊंगा और ये बताऊंगा कि कौन सी ऐप सही में tiktok की तरह है और कौन सी ऐप में आपको मेहनत करनी चाहिए ताकि फ्यूचर में आपकी मेहनत के जो आप वीडियोस बनाओ इन ऐप्स में उनके रिजल्ट्स निकलें। तो दोस्तों, सबसे पहली ऐप जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है चिंगारी ऐप। चिंगारी ऐप के सबसे ज़्यादा डाउनलोड्स हुए हैं, लेकिन अगर आप चिंगारी का इंटरफेस देखोगे तो आप वीडियोस को ऊपर नीचे स्क्रॉल नहीं कर सकते जैसे आप tiktok में करते थे। चिंगारी ऐप में आपको वीडियो के थंबनेल दिखाए जाते हैं, वीडियो के टीजर्स दिखाए जाते हैं और आप एज ए यूजर सेलेक्ट करते हो कि आपको कौन सी वीडियो देखनी है। जबकि tiktok में tiktok डिसाइड करता था कि वो आपको कौन सी वीडियोस दिखाना चाहता है जब आप ऊपर नीचे स्क्रॉल करते थे। उसके बाद मैंने चिंगारी ऐप में यह भी देखा कि आपको न्यूज़ का फीचर मिलता है और गेम्स खेलने का ऑप्शन मिलता है। अब अगर मैं न्यूज़ देखने लग जाऊंगा या मैं गेम्स खेलने लग जाऊंगा तो मैं फिर वीडियोस क्यों देखूंगा क्रिएटर्स की, जबकि tiktok में कभी न्यूज़ या गेम्स खेलने की ऑप्शन नहीं हुआ करती थी। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो चिंगारी ऐप को tiktok से बहुत अलग कर देते हैं, क्योंकि tiktok में हमें न्यूज़ नहीं दिखाई जाती थी या tiktok में हम गेम्स नहीं खेलते थे। tiktok का सीधा फोकस था कि क्रिएटर्स की वीडियोस दिखाओ ऑडियंस को, लेकिन चिंगारी में ऑडियंस डिसाइड करती है कि वो कौन सी वीडियो क्रिएटर्स की देखना चाहती है और कौन सी स्किप करना चाहती है, इसलिए ये बहुत अलग ऐप है। उसके बाद मैंने देखा कि चिंगारी के इंटरफेस को भी इंप्रूवमेंट चाहिए, बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, मेंटेनेंस हैं। उसके बाद इसकी ग्लोबल रीच नहीं है, अभी चिंगारी सिर्फ इंडियन डोमेस्टिक मार्केट में वर्क करती है, तो अगर आप वीडियोस बनाते हो तो आपको ग्लोबल ऑडियंस नहीं मिलती है, आपको सिर्फ डोमेस्टिक ऑडियंस मिलती है। अगर हम इसके वीडियो बनाने के फीचर्स देखें तो बहुत सारे फिल्टर्स, बहुत सारे इफेक्ट्स, बहुत सारे फीचर्स जो tiktok में हुआ करते थे वीडियो बनाने के लिए अभी भी इस ऐप में नहीं है। तो आप बड़ी सिंपल सी वीडियो ही पोस्ट कर सकते हो, सिंपल सी वीडियो ही क्रिएट कर सकते हो और इसमें ज़्यादा म्यूजिक की भी ऑप्शंस नहीं है। उसके बाद जब मैंने अपनी प्रोफाइल को डिलीट करने की कोशिश की चिंगारी ऐप से, क्योंकि tiktok में आप अपनी प्रोफाइल को डिलीट कर सकते थे, तो चिंगारी ऐप से आप अपनी प्रोफाइल को डिलीट ही नहीं कर सकते क्योंकि ऐसी कोई ऑप्शन ही नहीं है। आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है कि आप ऐप को डायरेक्टली डिलीट कर दो। तो दोस्तों, ये सारे फीचर्स देखने के बाद मैं इस कंक्लूजन में आया कि चिंगारी ऐप tiktok की तरह बिल्कुल भी नहीं है। चिंगारी ऐप tiktok का alternative है ही नहीं।
चिंगारी ऐप we go video या वीमेट की तरह है और उसके बाद भी इसमें ऐसे बहुत सारे फीचर्स हैं जो वीमेट और we go video app में नहीं हुआ करते थे। तो इसलिए अगर आप tiktok को चिंगारी ऐप से कंपेयर कर रहे हो तो मत करो, क्योंकि ये दोनों ऐप्स अलग हैं। दोस्तों दूसरे नंबर पे आ जाती है बोलो इंडिया। अब बोलो इंडिया ने tiktok के बहुत सारे फीचर्स कॉपी करे हैं। बोलो इंडिया tiktok का बेसिकली बच्चा है, लेकिन अगर आप इसमें वीडियो बनाने की कोशिश करते हो तो कोई म्यूजिक की ऑप्शन नहीं है, कोई फिल्टर्स, कोई फीचर्स, कोई इफेक्ट्स नहीं है वीडियोस बनाने के लिए। तो आप सिर्फ एक नॉर्मल वीडियो को शूट करके पोस्ट करते हो। एक चीज इस ऐप में बहुत अच्छी है कि ये ऐप क्रिएटर्स को पे करती है अगर आप इस ऐप पे वीडियो बनाते हो। लेकिन अगर आपको बोलो इंडिया में एज ए क्रिएटर पैसे बनाने हैं तो आपके पास सोलह हज़ार या उससे ऊपर के फॉलोअर्स होने चाहिए या एक लाख उससे ऊपर के व्यूज होने चाहिए। अब ये पैसे कमाने की स्ट्रेटेजी तो ऐप की बहुत अच्छी है, लेकिन इस पॉलिसी के पीछे मुझे लगता है कोई राज है, क्योंकि या तो ये पॉलिसी इसलिए निकाली गई है ताकि वो और क्रिएटर्स को अपने प्लेटफॉर्म में लाएं पैसा दिखा के, लेकिन अगर ये पैसा खुद दे रहे हैं और इस ऐप की कंपनी के पास कोई फंडिंग नहीं है, इस ऐप कंपनी के पास कोई एडवर्टाइजर्स ही नहीं है पैसे कमाने के लिए, तो कब तक ये पैसे देते रहेंगे क्रिएटर्स को? अगर इनके पैसे खत्म हो गए फिर ये क्रिएटर्स को छोड़ देंगे। और tiktok कभी भी अपने क्रिएटर्स को पैसे कमाने का ऑप्शन नहीं दिया करती थी। tiktok पे आप एक ब्रांड बन के स्पॉन्सरशिप्स लेके पैसे बना सकते थे, लेकिन अभी भी बोलो इंडिया बहुत टाइम लेगी tiktok जैसी बनने की या एक ऐसी ऐप बनने की जिसमें बहुत सारे क्रिएटर्स इसको यूज करेंगे। उसके बाद तीसरे नंबर पे आ जाती है चंगा इंडिया ऐप। चंगा इंडिया ऐप में जब मैंने वीडियो बनाने की कोशिश करी तो मुझे ना कोई फिल्टर्स मिले, ना कोई फीचर्स मिले tiktok जैसे। सबसे पहले इंटरफेस बड़ा ही बेसिक है, बहुत ही बिगनिंग स्टेज में, अभी भी इंटरफेस को बहुत इंप्रूवमेंट्स की जरूरत है। और जब मैंने लोगों की वीडियोस देखने की कोशिश करी तो मैंने ये देखा कि लोगों ने अपनी पुरानी tiktok की वीडियोस को अपलोड किया हुआ है चंगा ऐप में, और लोग चंगा इंडिया में सिर्फ अपनी पुरानी वीडियोस को अपलोड कर रहे हैं ताकि कुछ फॉलोअर्स बन जाए या फिर किसी और प्लेटफॉर्म से इसको लिंक करके अपने फॉलोअर्स को ग्रो कर पाए। तो चंगा इंडिया ऐप का तो tiktok के साथ कोई कंपैरिजन ही नहीं है, क्योंकि tiktok में तो वीडियोस बनाई जाती थी, जबकि चंगा इंडिया में लोग सिर्फ अपनी पुरानी वीडियोस को अपलोड कर रहे हैं और वो भी tiktok के वाटरमार्क के साथ। उसके बाद चौथे नंबर पे आ जाती है India talk app. India talk app को तो डाउनलोड ही मत करना, बहुत ही बड़ा टाइम वेस्ट हुआ मेरा, क्योंकि ना कोई सेटिंग्स है ऐप के अंदर, ना कोई प्राइवेसी पॉलिसी है, ना कोई टर्म्स एंड कंडीशंस है, वीडियो बनाने के लिए कोई फीचर्स नहीं है, म्यूजिक की ऑप्शंस नहीं है, ट्रेंडिंग हैशटैग्स को आप सर्च नहीं कर सकते, सिर्फ आप प्रोफाइल बना सकते हो, प्रोफाइल्स को सर्च कर सकते हो और डिलीट प्रोफाइल का एक ऑप्शन है। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले इसी ऑप्शन को सिलेक्ट किया क्योंकि बाकी तो मुझे ऐप में कुछ मिला ही नहीं, और मैंने अपनी प्रोफाइल को डिलीट करके ऐप को डिलीट कर दिया। तो tiktok का कंपैरिजन तो छोड़ो, इस ऐप में तो मुझे कुछ मिला ही नहीं, तो क्या इसको मैं tiktok के साथ भी कंपेयर करूं। पांचवें नंबर पे आ जाती है शेयर चैट की मौज ऐप। मौज ऐप को जब मैंने डाउनलोड किया और मैंने जब ऐप का इंटरफेस देखा और जब मैंने वीडियो शूट करने की कोशिश करी तो मैंने पहले ही समझ लिया ये tiktok की तरह नहीं है, क्योंकि मौज ऐप में आप सिर्फ वीडियोस को अपलोड कर सकते हो और लोगों ने भी, बहुत सारे यूजर्स ने सिर्फ पुरानी वीडियोस को अपलोड करा हुआ है और tiktok का वाटरमार्क अपनी वीडियोस में से हटा दिया है। और इस ऐप की अगर आप इंटरफेस को देखोगे तो आपको सिर्फ तीन ही ऑप्शंस मिलेंगी, home option, upload option, profile option, जबकि tiktok में इतने सारे फीचर्स हुआ करते थे। और वैसे भी जब हम इस ऐप में वीडियो ही नहीं शूट कर सकते तो tiktok के साथ इसको कंपेयर करने का कोई फायदा ही नहीं है। छठे नंबर पे आ जाती है मित्रो ऐप। अब मित्रो ऐप भी इंडिया में बहुत डाउनलोड हुई है tiktok के बैन के बाद, लेकिन ये बहुत कंट्रोवर्सीज में पहले फंसी थी कि ये एक पाकिस्तानी डेवलपर ने बनाई है, इस ऐप की वेबसाइट नहीं खुल रही थी, कोई प्राइवेसी पॉलिसी नहीं थी, टर्म्स एंड कंडीशंस कहीं मिल नहीं रहे थे। लेकिन अब इस ऐप की वेबसाइट भी खुल रही है और प्राइवेसी पॉलिसी भी अपडेट हो चुकी है, तो आप इस ऐप को ट्राई कर सकते हो। लेकिन इस ऐप में सबसे कमाल की बात बताऊं, आप फॉलो बटन को ही क्लिक नहीं कर सकते। और मैंने जब बहुत सारे क्रिएटर्स की वीडियो को ऊपर नीचे स्क्रॉल किया तो मैंने ये नोटिस किया कि बहुत सारे क्रिएटर्स के जीरो फॉलोअर्स हैं। आप विश्वास कर सकते हो कि फॉलो का बटन ही नहीं चल रहा है ऐप में। अगर मैं किसी भी क्रिएटर को फॉलो करना चाहता हूं तो मैं फॉलो ही नहीं कर पा रहा, और अगर फॉलो का बटन नहीं चल रहा है एक ऐप में तो उस ऐप का पर्पस क्या है, क्रिएटर उसमें वीडियो क्यों बनाएगा अगर फॉलो ही नहीं कर सकता उसे कोई। तो उसके बाद मैंने जब मित्रो ऐप में वीडियो शूट करने की कोशिश करी तो इंटरफेस बहुत बेसिक है और आपको कैमरे का लोगो नहीं मिलेगा वीडियो शूट करने के लिए। जब आप क्लिक करोगे आपको म्यूजिक का लोगो मिलेगा, जैसे आपको कोई म्यूजिक की वीडियो बनानी है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं मित्रो ऐप में जो देख के ऐसा लगता है कि मित्रो ऐप किसी एक नए डेवलपर ने बनाई है जो सिर्फ एक नई ऐप बनाने की कोशिश कर रहा था, जबकि tiktok तो एक ऐसी ऐप बन गई थी जो फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब जैसे बड़े बड़े प्लेटफॉर्म्स को कंपटीशन दे रही थी। तो मित्रो और tiktok का कोई कंपैरिजन ही नहीं है। और मित्रो ऐप तो ऐसी लगती है जैसे सिर्फ अभी अभी नई डेवलप हुई है, जिसमें एक फॉलो का बटन भी नहीं क्लिक हो रहा। तो अगर किसी क्रिएटर के फॉलोअर नहीं बनेंगे तो वो ऐप को क्यों यूज़ करेगा। सातवें नंबर पे आ जाती है जोश ऐप। जोश ऐप पे आप वीडियोस नहीं शूट कर सकते, आप वीडियोस क्रिएट नहीं कर सकते, आप सिर्फ वीडियोस को अपलोड कर सकते हो। अब अगर आप वीडियोस को सिर्फ अपलोड ही कर सकते हो तो नया क्रिएटर आपकी ऐप को क्यों डाउनलोड करेगा और क्या करेगा वो आपकी ऐप पे आके। इस ऐप को जब मैंने यूज़ करने की कोशिश करी तो मुझे ऐसा लगा जैसे ये एक हार्ड ड्राइव है सारी पुरानी वीडियोस को स्टोर करने की। तो जोश ऐप को अगर आप यूज़ करोगे आपको ऐसी लगेगा कि ये एक स्टोर रूम है सारी वीडियोस को स्टोर करने के लिए। और ज़्यादा टाइम मत लगाना क्योंकि जोश ऐप को देख के आपका जोश भी ठंडा हो जाएगा। tiktok तो छोड़ो, इसका कोई कंपैरिजन ही नहीं है tiktok के साथ। आठवें नंबर पे आ जाती है शेयर चैट। शेयर चैट का tiktok के साथ कोई रिलेशन ही नहीं है और उसका कारण ये है क्योंकि शेयर चैट एक सोशल नेटवर्किंग सर्विस है रीजनल इंडिया, रूरल इंडिया, गांव में पहुंचने के लिए। शेयर चैट इंग्लिश में अवेलेबल नहीं है। शेयर चैट हीलो ऐप की तरह ज़्यादा है और इसे सिटी वाला आदमी इस्तेमाल ही नहीं करेगा। तो इस ऐप को तभी इस्तेमाल करना अगर आपको रूरल इंडिया में, गाँव में सोशल नेटवर्किंग करनी है, और इसका tiktok के साथ कोई रिलेशन ही नहीं है। नौवें नंबर पे आ जाती है ट्रेल ऐप। ट्रेल ऐप पे आप व्लॉगिंग और ब्लॉगिंग कर सकते हो। आप ब्लॉग लिख सकते हो ट्रेल ऐप में। अगर आप व्लॉगिंग करना चाहते हो तो आप व्लॉग को शूट नहीं कर सकते इस ऐप में, लेकिन आप अपने व्लॉग को अपलोड कर सकते हो।
और इस ऐप में आप वीडियोस को ऊपर नीचे स्क्रॉल नहीं कर सकते जैसे tiktok में करते हैं। ये ऐप में आपको थंबनेल्स दिखाए जाएंगे, टीजर्स दिखाए जाएंगे वीडियो की, और आप एज अ यूजर सेलेक्ट करोगे कि आपको कौन सी वीडियो देखनी है। और सबसे कमाल की बात इस ऐप में पता है क्या है, आप शॉपिंग कर सकते हो। अब इस ऐप को मैं ई कॉमर्स की ऐप से कंपेयर करूं या मैं tiktok से कंपेयर करूं? शॉपिंग का नाम सुन के आप वैसे ही समझ गए होगे कि इसका tiktok से कोई मतलब ही नहीं है। और दसवीं और आखिरी ऐप, जिस ऐप को देख के मुझे सही में लगा कि हाँ ये ऐप tiktok की तरह है, इस ऐप पे आपको मेहनत करनी चाहिए एज अ क्रिएटर, और सही में हम सारे हिंदुस्तानी ये कह सकते हैं कि ये है made in india tiktok, और उस ऐप का नाम है रोपोसो। रोपोसो ऐप का जब आप इंटरफेस देखोगे तो बहुत tiktok की तरह है। रोपोसो ऐप पे अगर आप वीडियोस को शूट करोगे तो आपको बहुत सारे फिल्टर्स मिलते हैं, इफेक्ट्स मिलते हैं, गानों की बहुत ऑप्शंस हैं, लेकिन अभी और भी उन्हें गानों की ऑप्शंस बढ़ानी चाहिए। आप रोपोसो में स्लो मोशन वीडियोस भी बना सकते हो, लेकिन अभी भी रोपोसो को ग्लोबल रीच अपनी करनी पड़ेगी। ग्लोबल ऑडियंस आपको इस ऐप में नहीं मिलेगी, आपको सिर्फ डोमेस्टिक इंडियन ऑडियंस मिलेगी। और इसका इंटरफेस भी बहुत tiktok की तरह है, लेकिन अभी भी रोपोसो को बहुत सारी फंडिंग, बहुत सारा पैसा चाहिए होगा अगर उन्हें सही में tiktok बनना है इंडिया का। तो दोस्तों सारी ऐप्स की बातों को अगर मैं कंक्लूड करूं तो मैं आपको यही कहूंगा कि अगर आप एज अ क्रिएटर एक ऐप को ढूंढ रहे हो tiktok जैसी वीडियोस क्रिएट करने के लिए, तो आपको made in India Roposo app use करनी चाहिए, क्योंकि उसी के फीचर्स कुछ tiktok की तरह हैं, उसी की स्टाइल कुछ tiktok की तरह है। लेकिन सारी ऐप्स को इस्तेमाल करना मत शुरू कर देना, सारी ऐप्स tiktok की तरह नहीं बन सकती। एज अ क्रिएटर जिस ऐप पे आपको वीडियोस बनाना पसंद है, जिस ऐप पे आप वीडियोस बनाना कंफर्टेबल फील करते हो, उसी ऐप को सेलेक्ट करना। लेकिन मेरे ख्याल से आपको सिर्फ एक ही ऐप सेलेक्ट करनी चाहिए और वो है रोपोसो, क्योंकि वही ऐप tiktok से बहुत क्लोज है और वही ऐप है जो इंडिया का made in india tiktok बन सकती है। तो दोस्तों बस अब मैं इस वीडियो को एंड करूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर जरूर करना। आप इनमें से कौन सी ऐप्स का इस्तेमाल करते थे और अब वीडियो देखने के बाद आप कौन सी ऐप्स का इस्तेमाल करोगे, और क्या आप फाइनली रोपोसो ऐप को यूज करोगे या नहीं, मुझे नीचे कमेंट्स में जरूर बताना। और अगर आपको मेरी वीडियोस देखना पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब मैं आपको अगली वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय।